तो आज के समय में जहाँ देखो वहाँ पर आपको डिजिटल कोचेस नजर आ रहे हैं। यूट्यूब पे देखिए, इंस्टाग्राम पर देखिए, फेसबुक पर देखिए, क्योंकि आपने Digital Marketing की दुनिया में कदम रखा है तो अब कई सारे लोग आपको टारगेट कर रहे हैं, एडवर्टीजमेंट्स दिखा रहे हैं, कोई प्रोडक्ट ऑफर कर रहा है, कोई सर्विस ऑफर कर रहा है, कोई सॉफ्टवेयर ऑफर, ऑफर कर रहा है, कोई ट्रेनिंग दे रहा है, कोई कोचिंग दे रहा है, कोई कंसल्टिंग दे रहा है, कोई may be high ticket closing कर रहा है। ये सब क्या चल रहा है, क्या कर रहे हैं ये सब? ये सारे डिजिटल कोचेस हैं और आज के समय में डिजिटल कोचिंग का बिजनेस दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करने का एक सिंपल तरीका बन चुका है। अगर आपको ऐसे लगता है कि आपको भी इस इंडस्ट्री में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है या आप जानना चाहते हैं कि ये क्या है, तो ये वीडियो आपको पूरा देखना जरूरी है। मेरा नाम संदीप बंसाली है, मैं Digital Marketing सिखाता हूं ऑनलाइन। मैं खुद एक digital coach हूं। सोचिए, आज से 3 साल पहले मुझे Digital Marketing के बारे में कुछ भी नहीं आता था। एक नया सब्जेक्ट मैंने सीखा केवल अपने बिजनेस को ऑनलाइन ले जाने के लिए। फिर यही बिजनेस, यही नॉलेज जो मैंने प्राप्त किया वो मैं अब लोगों को देता हूं। थोड़ा सा सिंप्लीफाई करता हूं, आसान हिंदी भाषा में समझाता हूं। अपने कोर्सेज बनाकर लोगों को Digital Marketing सिखाना जब से शुरू किया है तब से आज तक, यानी I think thirty, thirty three months हो गए हैं, करीबन 12 करोड़ रुपए से ज्यादा का रेवेन्यू मैंने क्रिएट कर लिया है। अगर आप सोच रहे हैं कि सर कैसे, तो ध्यान दीजिए, आज मैं आपको समझा रहा हूं 7 इजी Steps. अगर आप मेरी तरह एक digital coach बनना चाहते हैं तो इन 7 Steps को आप फॉलो कीजिए और आप बहुत आसानी से इस नॉलेज बिजनेस का हिस्सा बन सकते हैं। digital coach बनने के लिए सबसे पहला स्टेप है कि आप अपना निश फाइनल कीजिए। निश का मतलब है सब्जेक्ट। आपके पास कोई ना कोई नॉलेज जरूर है, ऐसे हो ही नहीं सकता कि आपके पास कोई नॉलेज ना हो। देखिए, हम अपने आप को अंडर एस्टिमेट करते हैं, वो बात अलग है, लेकिन हर किसी के अंदर कोई ना कोई नॉलेज होता है, या तो फिर कोई ना कोई स्किल होता है, या तो फिर कुछ ना कुछ अनुभव होता है। तो अगर आपके पास कोई स्किल है, नॉलेज है, अनुभव है, तो आपको यह सोचना है कि इन सब का इस्तेमाल करके मैं कौन से सब्जेक्ट पर काम करूँ, कौन सा सब्जेक्ट लोगों को सिखाऊं ताकि मेरे कोर्सेज या मेरी कंसल्टिंग या मेरी हाई टिकट का जो भी प्रोडक्ट या सर्विस है वो बिकना शुरू हो जाए।
तो ध्यान दीजिए, अक्सर दुनिया में छह सात प्रकार के प्रॉब्लम्स होते हैं लोगों के आमतौर पर, और इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए लोग अक्सर पैसे खर्च करने के लिए तैयार होते हैं। कौन से प्रॉब्लम्स? फॉर एग्जाम्पल, लोगों के पास बिजनेस प्रॉब्लम होते हैं, सेल नहीं बढ़ रही है, प्रॉफिट नहीं बढ़ रहा है, प्रोडक्शन नहीं निकल रहा है, एम्प्लॉय छोड़कर जा रही है, ये सारे बिजनेस प्रॉब्लम्स हैं। दूसरा होता है करियर का प्रॉब्लम। जो लोग जॉब करते हैं उन्हें करियर का प्रॉब्लम होता है, नौकरी मिल नहीं रही है, मिल रही है तो टिक नहीं रही है, प्रमोशन नहीं मिल रहा है, मनचाही सैलरी नहीं मिल रही है, काम के जगह पे रिस्पेक्ट नहीं मिल रही है, कैसे प्रमोशन पाऊं समझ नहीं आ रहा है, लीडरशिप के रोल्स कैसे अटेन करूं वो नहीं समझ में आ रहा है। ये सारे करियर रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं। लोगों को हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं, किसी को वजन घटाना है, किसी को बढ़ाना है, किसी को डिजीज ठीक करनी है, किसी को प्रिवेंट करनी है, हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स होते हैं। कुछ लोगों को स्किल चाहिए, जैसे डांस सीखना है, म्यूजिक सीखना है, इंस्ट्रूमेंट बजाना सीखना है, खाना बनाना सीखना है, आर्ट सीखना है, क्राफ्ट सीखना है, कोई सब्जेक्ट सीखना है। किसी को टेंथ स्टैंडर्ड पास करनी है, किसी को ट्वेल्थ, किसी को आईएएस, किसी को नीट की एग्जाम देनी है, किसी को जेई। कितने सारे स्किल्स हैं, कितने सारे सब्जेक्ट्स हैं जो लोगों को सीखने हैं। ये नॉलेज वाला प्रॉब्लम है। लोगों के पास रिलेशनशिप का प्रॉब्लम है, भाई भाई की नहीं बनती, परिवार में प्रॉब्लम्स हैं, हस्बैंड वाइफ के प्रॉब्लम्स हैं, सास बहू तो होता ही है। लोगों के पास पैसों के प्रॉब्लम है, पैसे कैसे कमाएं। जिन्होंने कमाए हैं वो कहते हैं हम मल्टीप्लाई कैसे करें, बढ़ाएं कैसे। जो लोग बढ़ा रहे हैं वो कहते हैं हम इन्वेस्ट कहां कहां करें। कितने ही प्रॉब्लम्स होते हैं पैसे से रिलेटेड भी। तो यहां पर जो छह सात जोन्स मैंने आपको बताए, इन छह सात सब्जेक्ट में लोगों के आम प्रॉब्लम्स होते हैं, और अगर आप अपने स्किल, अपने नॉलेज या अपने एक्सपीरियंस से इनमें से किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोई मदद किसी की कर सकते हो तो बहुत आसानी से ये आपका निश बन जाता है, और उतनी ही आसानी से आप इस विषय पर ट्रेनिंग देकर, कोचिंग देकर, कोर्सेज बनाकर, कंसल्टिंग देकर अपना काम शुरू कर सकते हो। तो अब आपको यह सोचना है कि आपके पास क्या एक्सपीरियंस है, क्या अनुभव है, क्या आता है आपको, क्या आपको पसंद है करना, और आप कैसे किसी का कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। ये बनेगी आपकी निश, आपका विषय जो आप सिखाओगे।
स्टेप नंबर टू में आपको डिसाइड करना है फनल। फनल का सिंपल मतलब है मार्केटिंग। अक्सर कई बार लोग प्रोडक्ट बनाना सिखाते हैं, सर्विस बनाना सिखाते हैं। मैं कहता हूं पहले मार्केटिंग की सोचो। ये मुझे मतलब मेरे दिमाग में एक बत्ती जली थी जब मैं आमिर खान जी का एक इंटरव्यू देख रहा था गजनी पिक्चर के लिए। उन्होंने एक फिल्म की थी गजनी, उसकी मार्केटिंग कर रहे थे, मतलब इंटरव्यूज वगैरह। और उस इंटरव्यू में आमिर खान ने कहा कि इंडस्ट्री में सबसे बड़ा गेम होता है ऑडियंस को ऑडिटोरियम के अंदर ले आना। ऑडिटोरियम के अंदर क्या पिक्चर चलती है वो बात का बात, मतलब बात की बात है। सबसे पहले ऑडियंस को अट्रैक्ट कैसे करोगे वो बड़ा गेम है। उस दिन से मेरे दिमाग में ये क्लियर था कि जब भी आप प्रोडक्ट बनाओ या सर्विस बनाओ, वो प्रोडक्ट कितना अच्छा है, सर्विस कैसे बनाओगे, क्या क्रिएट करोगे, उस पर तो ध्यान देंगे, लेकिन वो बाद में। पहले ये सोचो कि उसकी मार्केटिंग कैसे करोगे, लीड्स कहां से आएंगे। अगर आपको अपने प्रोडक्ट्स बेचने हैं तो सामने लोग भी तो होने चाहिए, किसे बेचोगे? तो ये लोग, ये लीड्स कहां से आएंगे, कैसे आएंगे, इन्हें कहां रखोगे, इनसे बातें कैसे करोगे, इन्हें अपना प्रोडक्ट कहां, कैसे, कब बेचोगे। समझ में आ रहा है? ये सब कुछ पहले डिसाइड करना जरूरी है। हर प्रोडक्ट के हिसाब से और सर्विस के हिसाब से फनल अलग हो सकता है। देखिए, बेचता हर कोई है। पार्ले जी के बिस्कुट वाला भी बेचता है, मर्सिडीज गाड़ी वाला भी बेचता है, लेकिन बिस्कुट बेचने की प्रोसीजर अलग है और 50 लाख की गाड़ी बेचने की प्रोसीजर अलग है। बिस्कुट कोई पहले खाकर देखेगा फिर नहीं खरीदेगा, ये प्रोसीजर नहीं है। बिस्कुट का ऐड देखते हैं, सब जानते हैं, वो ले लेते हैं। लेकिन गाड़ी कोई ऐसे ही नहीं लेगा, वो पहले चला के देखेगा और फिर उसे पसंद आए तो वो लेगा। ये बेसिक डिफरेंस है। और ऐसे कई सारे प्रोडक्ट्स के कई सारे प्राइस पॉइंट्स होते हैं, क्वालिटीज होती हैं, कई सारे पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए आपको फनल बनाना आना चाहिए कि मार्केटिंग कैसे होगी, ये पहले डिसाइड कर लो।
स्टेप नंबर थ्री में आप अपना करिकुलम बनाइए, जो आप सिखाना चाहते हैं, कंसल्टिंग करना चाहते हैं, नॉलेज देना चाहते हैं, अब उसका पाठ्यक्रम बना लीजिए। स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर बनाइए, सामने वाला कैसे सीखेगा। तो कई बार मुझसे कहते हैं लोग, सर लेकिन ये कैसे बनाएं, कुछ आइडिया दीजिए। मैं आपको दो बड़ी सिंपल आइडियाज देता हूं। सबसे पहली आइडिया तो यह है कि हमेशा अपने स्टूडेंट को आज वो जहां कहीं पर भी है वहां से लेकर वो जहां जाना चाहता है आपके नॉलेज के साथ, मतलब आज की उसकी करंट स्टेट और डिजायर्ड स्टेट को कायम करो, और फिर आपका कोर्स वो सीढ़ी बनेगी स्टेप बाय स्टेप जो चढ़कर वो करंट स्टेट से डिजायर्ड स्टेट तक पहुंचेगा। इसे इसी तरीके से कागज पे लिखो और फिर सोचना शुरू करो स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर क्या हो। सेकेंड आइडिया देता हूं, थोड़ा रिसर्च कर लो। कोर्सेज बेचने वाले बहुत सारे लोग हैं, आपकी निश में भी कोर्सेज, कंसल्टिंग, कोचिंग देने वाले लोग हैं, उनकी वेबसाइट्स पर जाइए, देखिए उनके कोर्स का कंटेंट क्या है, वो क्या सिखा रहे हैं, कैसे सिखा रहे हैं। उदेमी जैसे प्लेटफॉर्म पर जाइए, वहां पर लगभग हर सब्जेक्ट का कोर्स आपको मिल जाता है, और हर कोर्स को अगर आप क्लिक करोगे तो उसके अंदर के कंटेंट्स कि उसमें क्या-क्या सिखाया गया है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, सब कुछ दिया होता है। थोड़ा रिसर्च कर लोगे ना, करिकुलम पर क्लैरिटी आ जाएगी। स्टेप नंबर फोर में आप कोर्सेज को रिकॉर्ड करना सीखिए। कई लोग सोचते हैं कि सर हम रिकॉर्डिंग कैसे करें, हमें तो कैमरा से डर लगता है। कैमरा से डर लगता है तो आगे कुछ नहीं कर पाओगे जिंदगी में। ये डर को मिटाना जरूरी है। आसान है, अपना मोबाइल उठाओ, कैमरा ऑन करो, वीडियो बनाओ और भेज दो अपने लोगों को। चुटकुला सुनाओ, कहानी सुनाओ, गपशप करो, कैमरा में बात करने की प्रैक्टिस कीजिए, और इतना डिफिकल्ट नहीं है। एक बार कैमरा के साथ आप फ्रेंडली हो जाएं, फिर सोचिए कि कोर्सेज कैसे रिकॉर्ड करोगे। बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं मार्केट में जो लेकर आप बस अपना लैपटॉप, कैमरा या मोबाइल पर भी रिकॉर्ड कर सकते हो। सबसे आसान आइडिया दूं, आपका जो भी सब्जेक्ट है, एक बार करिकुलम, पाठ्यक्रम उसका डिसाइड हो गया ना, वही पाठ्यक्रम किसी को ना फ्री में सिखा दो, फ्री में। और जब सिखा रहे हो तो रिकॉर्ड कर लो, वही बन जाता है आपका कोर्स। समझ में आ रहा है? ये इतनी प्रैक्टिकल और सिंपल आइडिया है जो कोई किसी को नहीं देता। मैं आपको दे रहा हूं क्योंकि मैं जेन्युइनली चाहता हूं कि आपके अंदर जो वैल्यूएबल नॉलेज है, स्किल है, एक्सपीरियंस है, वो लोगों तक पहुंचे, लोगों का भला हो, साथ में आप भी अच्छे पैसे कमाओ। No problem.
फिफ्थ स्टेप है इसे पैकेज करना सीखो कि अगर कोई आपका कोर्स खरीदेगा तो उसे ये वीडियोस मिलेंगे कैसे, कौन से प्लेटफॉर्म पर डालकर दोगे। और मार्केट में बहुत सारे ऐसे सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जिन्हें एलएमएस कहते हैं, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। किसी एक का सर्विस ले लो, पांच दस हजार रुपया लेते हैं, ले लो साल भर का, और फिर लोगों को अपने कोर्सेज आप डिलीवर कर सकते हो। आपके कोर्सेज सिक्योर्ड भी होंगे और कोई कॉपी भी नहीं कर पाएगा। एक बार पैकेज हो जाए तो सिक्स स्टेप है इकोसिस्टम। अब प्रोडक्ट तैयार हो गया है, सर्विस आपने क्रिएट कर ली है, ऑफर वगैरह उसका आपने सोच लिया है। अब ये लोगों को बताना जरूरी है, अपने आप को लोगों को प्रदर्शित करना जरूरी है। कैसे करेंगे? सबसे पहले आपकी वेबसाइट होनी चाहिए, उस पर अपनी सारी जानकारी डाल दो। फिर उस वेबसाइट के साथ अपने सोशल मीडिया को जोड़ दो, Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, YouTube, सब। कंटेंट पोस्ट करना शुरू कीजिए। चाहे तो एडवर्टीजमेंट्स भी कर सकते हैं। लीड्स को इकट्ठा कीजिए, उन्हें नर्चर कीजिए, एक पूरा का पूरा सिस्टम बनाइए कि ये कैसे होगा। And seventh step is activate कीजिए, एक्चुअली एड्स रन कीजिए, लीड्स आएंगे, फिर उन्हें चाहे तो वेबिनार में लाइए, वेबिनार में बेचिए, चाहे तो बूट कैंप्स कीजिए, वर्कशॉप्स कीजिए, वन ऑन वन कॉल पे क्लोजिंग कीजिए। कई सारे तरीके हैं ये सब करने के। अब ये वीडियो देखकर, मेरी बातें सुनकर हो सकता है कि आप में से कई सारे लोग ओवरवेल्म्ड हो कि ओ my God sir, आपने इतना सब कुछ बता दिया, ये 7 Steps होंगे कैसे, ये तो सारा हमें रॉकेट साइंस की तरह लग रहा है। तो ट्रस्ट मी, ये बहुत आसान है। ये वीडियो दोबारा एक बार देख लेना, ये सारे स्टेप्स अपने पास नोट कर लेना, मेरी हर कही हुई बात को ध्यान से सुनना और step by step by step implement करेंगे तो आप इन 7 Steps में खुद एक digital coach बन सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अब आपके पास दो रास्ते हैं, मैंने आपको स्टेप्स तो सारे बता दिए, कर लो, खुद कर सकते हो, मैं कोई प्रेशर नहीं डालूंगा, ना ही कोई झूठा वादा, ना ही कोई झूठा सपना दूंगा। 100% प्रैक्टिकली आप चाहें तो आप ये कर सकते हैं खुद। थोड़ा समय लगेगा आपको, एक दो ठोकरें लगेंगी, which is fine. अगर आपके पास समय है तो आप ये खुद कर सकते हैं, खुद अपने आप को एजुकेट कीजिए और आहिस्ते आहिस्ते ये सब करना शुरू कर दीजिए। नहीं, अगर आप थोड़ा इसे फास्ट चाहते हैं, जल्दी चाहते हैं, तो मेरे साथ जुड़ सकते हैं, मेरे वेबिनार में आ सकते हैं। मैं ये सब कुछ और डिटेल में सिखाता हूं, समझाता हूं।
और फिर उसके आगे मैं आपको बता सकता हूं कि प्रोफेशनली आप इसमें एक अच्छा सा करियर कैसे बना सकते हैं और एक पूरा का पूरा नॉलेज बिजनेस कैसे खड़ा कर सकते हैं। ठीक, वो फिर कभी। तो चलिए, उम्मीद करता हूं कि ये 7 Steps आपको समझ में आए, आपके दिमाग में क्लैरिटी मिली और एक बल्ब ऑन हुआ या कभी ना कभी किसी न किसी मुद्दे को सुनकर घंटी बजी। मुझे कमेंट या चैट में लिखकर बताइए और किस स्टेप पर या किस विषय पर या किस सवाल का जवाब आप मुझसे चाहेंगे, तो अगली बार अगले वीडियो में मैं आपको उसके भी डिटेल्स दे दूंगा। आपका हर कमेंट मैं खुद पढ़ता हूं और जवाब देता हूं। Okay, thank you.